आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ हेलो फ्रेंड्स, question पूछा है if the minimum and maximum humidity values on four different days are as given below which one is the most likely to be rainy day तो ये four days के humidity values है इन में से कौन सा day जो है जिस दिन rainfall होगा अब humidity मतलब ये atmosphere में कितना water vapor है water, vapor इसका जो percentage होता है ये decide करता है humidity अब humidity मतलब water vapor जो है अगर water vapor जादा है मतलब इसका क्या होगा condensation और ये vapor convert हो जाएगा vapor into water और ये precipitation process के बार यहाँ पे होगा rainfall तो इसके लिए maximum हमें क्या चाहिए humidity चाहिए rainfall के लिए और वो minimum हमें 43% और maximum 96% अगर humidity है तो उस दिन definitely क्या हो जाएगा rainfall हो जाएगा तो हमारा answer है option number 2 और बाकिके options ये गलत हो जाएगे इस दिन rainfall नहीं होगा लेकिर option 243 से 96% अगर humidity है इसके बीच में तो यहाँ पे पक्का rainfall होगा थेंक्यू अज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप या वाट्साप कीजिए अपने डाउट्स आच चारसो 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 पर उत्सके बीच में